हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल अकाउंट Sure Solution में। मैं आज आपके लिए बताऊंगा कि बिजी सॉफ्टवेयर में Purchase का बिल सही तरीके से कैसे चढ़ाएं। मैंने एक पर्सनल कॉन्फ़िगरेशन करी है, उसमें मैं आपके लिए बता देता हूं कि मैंने जो भी Purchase के बिल चढ़ा रखे हैं बिजी सॉफ्टवेयर के अंदर, तो वो मैंने गलत तरीके से चढ़ा रखे हैं। तो एक जो रिपोर्ट मैंने पर्सनल कॉन्फ़िगरेशन करी है उसमें आप चेक कर सकते हो कि आपने कौन सा बिल गलत ऐड कर रखा है। वो रिपोर्ट मैं आपके लिए बता देता हूँ। रिपोर्ट चेक करने के लिए आपको डिस्प्ले पे एंटर करना है, अकाउंट्स बुक पे एंटर करना है। जैसे आप इस पे एंटर करोगे तो आपको अकाउंट रजिस्टर्ड स्टैंडर्ड पे एंटर करना है, आपको Purchase रजिस्टर्ड पे एंटर करना है। इसके बाद आपको ऑल Purchase टाइप सेलेक्ट करना है। जैसे आप इस पे सेलेक्ट करोगे तो आपको ऑल पार्टी सेलेक्ट करनी है। इसके बाद जो मैंने नया जो कॉन्फ़िगरेशन करा है उस फॉर्मेट का नाम है बिल अमाउंट्स। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपकी डेट एंटर करनी है कि कौन सी डेट के आप बिल चेक करना चाहते हो। जैसे मैंने दो बिल जो बना रखे थे, तेईस मार्च 2021 को मैंने बिल बनाए थे, वो मैंने गलत तरीके से एंटर कर रखे हैं, उसका अमाउंट मैच नहीं खा रहा है। तो कितने अमाउंट का डिफरेंस आ रहा है, ज़्यादा आ रहा है या कम आ रहा है, मैं कैसे चेक कर पाऊँगा। डेट एंटर करने के बाद आपको F2 कर देना है या एंटर एंटर करना है। अब आप देख पा रहे हो कि पार्टी का नाम लिखा हुआ है, इसके बाद इसकी डेट लिखी हुई है, इसका जो टाइप है LGST item wise लिखा हुआ है, बिल का टोटल अमाउंट और Purchase अमाउंट। यानी मैंने जैसे बिल को ऐड किया था तो मैंने बिल ऐड करने के बाद मैंने मेरा अमाउंट ऐड कर दिया था कि मेरा जो बिल का टोटल अमाउंट है पैंतालीस सौ रुपये का है, लेकिन जो बिल बना है वो पाँच हज़ार रुपये का बना है। पैंतालीस सौ रुपये मैंने एंटर किया था, लेकिन जैसे मैंने बिल चढ़ाया है तो वो गलत तरीके से मैंने बिल ऐड कर दिया है, तो इसमें जो डिफरेंस आ रहा है प्लस पाँच सौ रुपये का। अगर आपका बिल बिल्कुल सही चढ़ता है तो यहाँ पे जीरो अमाउंट की फिगर आती, लेकिन ये मैंने गलत चढ़ा दिया है और ये मेरे सामने रिपोर्ट में आ रहा है कि ये आपने बिल गलत चढ़ा दिया है। इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। ये जो दूसरा बिल है, बिल का जो टोटल अमाउंट है तीन सौ चौवन रुपये, लेकिन इसका जो Purchase का वैल्यू था यानी बिल का जो अमाउंट था मैंने पाँच हज़ार रुपये एंटर कर रखा है। इस पर आप जैसे ही बिल पे एंटर करोगे तो आप देख पा रहे हो कि मैंने पार्टी का नाम एंटर किया, बिल नंबर ऑटोमेटिक आ गए हैं। इसके बाद मैंने जैसे ही एंटर करूँगा, एंटर करने के बाद यहाँ पे मेरे पास एक नया जो ऑप्शनल फील्ड में मैंने एक फॉर्मेट तैयार किया है। इसमें जैसे ही आप बिल चढ़ाओगे, बिल चढ़ाने के बाद यहाँ पे आपका बिल का जो भी वैल्यू है, जो नेट अमाउंट है टोटल जो आपको पे करना है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद जैसे आप एंटर करोगे आपके बिल के अंदर जो भी आइटम है जो आपको यहाँ पे ऐड करने, ऐड करने के बाद जैसे आप सेव करोगे जैसे बिल को आप सेव करोगे, आपने बिल सेव करने के बाद यहाँ से चेक कर सकते हो, आपका जो भी बिल में जो भी डिफरेंस होगा वो यहाँ से पता कर सकते हो। अब मैं आपके लिए एक परचेज का इनवॉइस ऐड करके बताऊंगा और उसमें उसका जो टोटल अमाउंट है, जैसे मैंने ट्रांजैक्शन पे एंटर किया, इसके बाद परचेज पे एंटर किया, ऐड करना है, ऐड पे एंटर किया, इसके बाद मैंने डेट सेलेक्ट कर ली है तेईस तीन, इसके बाद L G S T item wise मैंने सेलेक्ट कर लिया है, पार्टी का नाम बाबा फूड के नाम से मेरे पास एक अकाउंट है, इसका मुझे Purchase का इनवॉइस ऐड करना है, तो मैंने पार्टी का नाम एंटर किया, इसके बाद मैंने एंटर किया, मेन स्टोर मैंने सेलेक्ट कर लिया है, इसके इनपुट गुड्स सर्विस में मुझे एंटर करना है, इसके बाद इसकी नरेशन हो तो आप ऐड कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है इसका टोटल अमाउंट, लेकिन आपके पास ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा। आपको इस ऑप्शन की कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए मैं, अ, ऑप्शन बता देता हूँ कि इसका जो परचेज बिल का अमाउंट का ऑप्शन है ये कहाँ से अनेबल करना है। आप जैसे परचेज चढ़ाते हो तो आपके सामने ये ऑप्शन नहीं आएगा। पहले मैं आपके लिए ये ऑप्शन बता देता हूँ कि कहाँ से आपको ये ऑप्शन जनरेट करना है। इसको कर देता हूँ मैं स्केप। एडमिनिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको परचेज में नया जो फॉर्मेट है जो बनाना है तो आपको परचेज पे एंटर करना है। डबल क्लिक जैसे ही करोगे तो आपको मेन पे एंटर करना है। मेन पे जैसे ही आप एंटर करोगे तो आपके सामने एक छोटी सी विंडो ओपन हुई है, इसमें आपको वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने फर्स्ट नंबर जो ऑप्शन है नंबर ऑफ ऑप्शनल फील्ड, इस पे आपको क्लिक करना है। आपके पास यहाँ पे जीरो होगा तो आपको यहाँ पे वन करना है। जैसे आप वन करोगे तो आपके सामने एक कॉन्फ़िगरेशन का ऑप्शन आएगा, इसको आपको यस करना है। जैसे आप इस पे एंटर करोगे, एंटर करने के बाद यहाँ पे फील्ड नेम है, आपको यहाँ पे एंटर करना है परचेज अमाउंट या परचेज बिल अमाउंट। जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे परचेज बिल अमाउंट, आपको नया ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आएंगे text, numerical, date, yes no. आपको यहाँ पे जो आप अमाउंट लिखोगे न्यूमेरिकल में लिखना है तो आपको यहाँ पे न्यूमेरिकल सेलेक्ट करना है। मेंटेन डाटाबेस आपको सेलेक्ट नहीं करना है, केवल दो चीज़ें आपको लिखनी है, परचेज बिल अमाउंट, इसके बाद जो टाइप में न्यूमेरिकल सेलेक्ट करना है, इसके बाद कर देना है आपको ओके। यानी यहाँ से जो ये आपने ऑप्शन अनेबल किया है ये आपकी परचेज की कॉन्फ़िगरेशन है, आपको इसको कर देना है सेव। अब जैसे आपने सेव कर दिया तो आपके पास ये जो ऑप्शन है आ जाएगा। आप जैसे परचेज का बिल एंटर करोगे, डेट मैंने एंटर कर दी है, पार्टी का नाम जैसे मैंने बाबा फूड्स लिखा, इसके बाद इसका जो टोटल अमाउंट है मैं एंटर कर देता हूँ। आपके पास भी ये ऑप्शन आ गया होगा। आपको यहाँ पे आपका बिल का जो टोटल अमाउंट है वो एंटर करना है। इसका जो अमाउंट है पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे। बिल का अमाउंट मैंने एंटर कर दिया है ऑप्शनल फील्ड में। इसके बाद मैंने किया इसको ओके। ओके कर देने के बाद इसके जो भी आइटम है एंटर करने हैं। जैसे आप जो भी Purchase के बिल चढ़ाते हो, आपने मेन टोटल अमाउंट है, आपका जो ग्रोस नेट अमाउंट है, तो उसका जो टोटल नीचे अमाउंट आता है नेट अमाउंट, वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद जैसे सिंपल तरीके से आप जैसे बिल चढ़ाते हो, जैसे आपको बिल चढ़ाना है, जैसे इसका जो भी आइटम है मैं एंटर कर देता हूँ। इसकी 95 कैश, इसके बाद ये डबल सेवन कैश। मैंने दो बिल, दो आइटम आपके सामने चढ़ा दिए हैं, लेकिन ये जो थर्ड नंबर का जो आइटम है इसकी 60 क्वांटिटी है। 60 क्वांटिटी ना चढ़ा के मैं इसकी क्वांटिटी 50 चढ़ाऊंगा, तभी तो आपको पता चलेगा कि आपका बिल सही चढ़ा है या गलत चढ़ा है। मेरे पास क्वांटिटी है इसकी 60 और बत्तीस रुपये से इसकी रेट है, लेकिन मैं इसको कर देता हूँ 50। मैंने जो बिल का नेट अमाउंट था पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे, गलती से आपने कोई सा भी बिल चढ़ाया, उसकी क्वांटिटी आपने गलत ऐड कर दी है या उसकी रेट गलत ऐड कर दी है, तो आपका बिल का अमाउंट सही मैच नहीं खाएगा। अगर आपने सही चढ़ाया है तो बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, लेकिन गलती से आपने कोई बिल आप किसी बिल को ऐड कर रहे हो, आप किसी बिल को चढ़ा रहे हो, चढ़ाते टाइम पे आपको किसी का बिल बनाना है या किसी की एंट्री चेक करनी है या किसी का लेजर चेक करना है, उस कंडीशन में आप क्या करते हो, डायरेक्ट इसको सेव कर देते हो। सेव करने के बाद जैसे आपके बिल के टोटल पाँच आइटम है, पाँच आइटम आपने पूरे चढ़ाए नहीं है, आपको आपने जो भी बिल है आपका वो आपने सही तरीके से चढ़ाया नहीं है, आपने चार आइटम चढ़ाए, उसके बाद बिल को सेव कर दिया और गलती से आप भूल गए, तो उसका आपको पता नहीं चलेगा। अगर आप स्टॉक मेंटेन करते हो तो आपको पता चल जाएगा कि ये आइटम मेरा माइनस में क्यों जा रहा है। अगर आप स्टॉक मेंटेन नहीं करते हो तो आपको पता नहीं चलेगा। जैसे ही आपके पास पार्टी का स्टेटमेंट आएगा, अगर जैसे आप उसकी आउटस्टैंडिंग चेक करोगे तब जाके आपको पता चलेगा, या फिर आप G S T R two A की रिपोर्ट अगर आप चेक करते हो तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि आपने इसका अमाउंट है कम चढ़ा रखा है या आपने ज़्यादा चढ़ा रखा है। जैसे मेरा जो बिल का अमाउंट था पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये, लेकिन जो बिल का वैल्यू हुई है पैंतालीस हज़ार एक सौ छत्तीस, यानी मैंने इस बिल को गलत तरीके से चढ़ाया है। मैं इसको कर देता हूँ सेव। इसका जो इनवॉइस नंबर है मैं एंटर कर देता हूँ। एंटर कर देने के बाद मैंने कर दिया इसको सेव। ये मैंने आपके लिए सिखाने के लिए गलत तरीके से बिल चढ़ा के आपके लिए बता रहा हूँ। आप 99% आप सही चढ़ाते हो, एक परसेंट ऐसा हो सकता है कि आप बिल को गलत भी चढ़ा सकते हो, वो एंड में जाके आपको पता चलता है। तो ये रिपोर्ट की अगर कॉन्फ़िगरेशन आप कर लेते हो तो आपको उसी मंथ में या फिर उसी टाइम आपको पता चल जाएगा। जैसे आप पंद्रह दिन में रिपोर्ट, ये वाली रिपोर्ट आप चेक कर रहे हो या फिर आप दस दिन के अंदर ये रिपोर्ट चेक कर रहे हो, आपको कभी भी जैसे भी टाइम मिले, जैसे आप इस रिपोर्ट को चेक कर लो, चेक करने के बाद आपको पता चल जाएगा अगर आपका टोटल अमाउंट, बिल का वैल्यू एंड आपने जो ऑप्शनल फील्ड में जो अमाउंट ऐड किया है वो दोनों बराबर आना चाहिए। अगर किसी का प्लस माइनस आ रहा है तो आपने उसको बिल को गलत चढ़ा रखा है। मैंने इस बिल को कर दिया है सेव। सेव कर देने के बाद मेरी जो रिपोर्ट की कॉन्फ़िगरेशन जो मैंने की है उसमें, उस रिपोर्ट में मैं आपके लिए बता देता हूँ कि आपने ये जो बिल चढ़ाया है ये कितने अमाउंट का डिफरेंस है, ये आपको पता चल जाएगा। रिपोर्ट को देखने के लिए आपको डिस्प्ले पे एंटर करना है, अकाउंट्स बुक पे एंटर करना है। जैसे आप अकाउंट्स रजिस्टर स्टैंडर्ड पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने परचेज रजिस्टर्ड पे आपको एंटर करना है। इसके बाद ऑल परचेज टाइप आपको एंटर करना है। इसके बाद ऑल पार्टीज आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद जो अपना सेकंड फॉर्मेट जो मैंने तैयार किया था इस पर आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपको डेट एंटर कर देनी है। तेईस तीन का बिल था परचेज का जो मैंने ऐड किया था। इसके बाद कर देता हूँ मैं इसको एफ टू। एफ टू कर देने के बाद मेरे सामने इस बिल का जो अमाउंट है, मैंने परचेज वैल्यू यानी ऑप्शनल फील्ड में पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये का इसका अमाउंट ऐड किया था, लेकिन मैंने इस बिल को जो चढ़ाया है यानी इसके जैसे आइटम मैंने ऐड किए हैं तो इसका वैल्यू हुआ है पैंतालीस हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये, यानी तीन सौ अट्ठावन रुपये का इसमें टोटल डिफरेंस है। इस तरीके से जैसे ही अगर आप रिपोर्ट चेक करोगे तो आपके सामने डिफरेंस का जो अमाउंट है यहाँ पे पता चल जाएगा कि इस बिल में इतने का डिफरेंस है। तो दोबारा से आपको इस बिल को चेक करना है कि हमने इस बिल में कहाँ पे गलती कर दी तो इसका टोटल अमाउंट मैच नहीं आया। अब मैं इसका इसकी एक्चुअल क्वांटिटी है, मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, इसकी 60 एक्चुअल क्वांटिटी है। जैसे मैं 60 करूँगा तो पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये इसका टोटल अमाउंट हो गया। और बिल का जो ऑप्शनल फील्ड में मैंने एंटर किया था पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये इसका एंटर किया था। इसके बाद मैं इसको कर देता हूँ सेव। बिल जैसे ही मैंने सेव किया है तो आपका जो फॉर्मेट है, जो आपका फॉर्मेट है, जो, अ, पर्सनल कॉन्फ़िगरेशन किया गया है, इसमें आप देख पा रहे हो कि इसका बिल का अमाउंट और परचेज वैल्यू दोनों का डिफरेंस केवल 40 पैसे का है। राउंड ऑफ में 40 पैसे का डिफरेंस है। अब ये 40 पैसे का डिफरेंस कैसे है, ये राउंड ऑफ में आ रहा है, तो इसका भी मैं आपके लिए बता देता हूँ कि अगर आप परचेज ऐड करते हो, आपके पास राउंड ऑफ में डिफरेंस आता है, तो इसको राउंड ऑफ को पूरा कैसे किया जाता है या राउंड ऑफ को सही कैसे किया जाता है वो मैं आपके लिए बता देता हूँ। अभी आपके पास 40 पैसे का डिफरेंस आ रहा है, वो भी राउंड ऑफ का। राउंड ऑफ कैसे सही करना है वो मैं आपके लिए बता देता हूँ। जैसे आप एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे, कॉन्फ़िगरेशन पे आप क्लिक करोगे, वाउचर सीरीज कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके पास परचेज में राउंड ऑफ का डिफरेंस आ रहा है तो आपको परचेज पे एंटर करना है। परचेज पे एंटर करने के बाद आपके जो बिल बन रहे हैं, मेन सीरीज में बिल बन रहे हैं, आपको वाउचर कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो एक विंडो ओपन हुई है, यहाँ पे auto round off final amount लिखा हुआ है। आपको यहाँ पे एन हो रहा है तो आपको यहाँ पे वाई करना है। वाई करने के बाद आपको यहाँ पे एक कॉन्फ़िगरेशन ओपन हुई है, यहाँ पे आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद यहाँ पे बिल सन्ड्री अपर है तो आपको यहाँ पे राउंड ऑफ प्लस करना है और यहाँ लोअर है तो आपको राउंड ऑफ माइनस करना है। इसके बाद कर देना है इसको सेव। जैसे आप इसको सेव करोगे, आप जो आपका बिल था रिपोर्ट में वापस से निकाल लेता हूँ। Display accounts book, account register standard, purchase, इस पे जो मैंने बिल बनाया था वो मेरा बिल सामने आ गया है। जो 23 तारीख का मैंने बिल एंटर किया था बाबा फूड्स का, इस पे जैसे मैं एंटर करूँगा, एंटर करने के बाद मैंने राउंड ऑफ का सिस्टम इसमें कर दिया है। इसके बाद बिल के अंदर मैं जैसे एंटर करूँगा, एंटर करने के बाद इसको वापस से सेव करूँगा तो राउंड ऑफ ये नेट अमाउंट में चेंज हो गया है। अब मेरे पास नेट अमाउंट इसका आ रहा है पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये इसका टोटल अमाउंट है। और जो मैंने इसका, आ, ऑप्शनल फील्ड में जो एंटर किया था अमाउंट वो पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे है और बिल का अमाउंट पैंतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये, यानी इसका अमाउंट जीरो हो गया है। अब यहाँ पे कोई डिफरेंस नहीं आ रहा है, यानी ये आपके अगर जैसे आप अपने हर महीने की सीट चेक करोगे, यानी आपके पास नंबर ऑफ क्वांटिटी 50 हो सकते हैं, 100 हो सकते हैं, 200 हो सकते हैं इनवॉइस, एक एक करके तो आप चेक कर नहीं सकते। अगर आप चेक करना चाहते हो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो ताकि आपके जीएसटी की रिपोर्ट्स में आईटीसी आप अच्छी तरह से सही तरीके से क्लेम कर पाओगे। ज़्यादा कर लोगे तो दिक्कत है, कम कर लोगे तो उसको अगले महीने में आप आईटीसी एक्स्ट्रा क्लेम कर सकते हो, लेकिन अगर आप ज़्यादा आईटीसी क्लेम कर लोगे तो आपके प्रॉब्लम हो सकती है। इस तरीके से ये रिपोर्ट निकालनी है आपको। आपके एक मंथ में कितने भी बिल हो, जैसे आप यहाँ पे एंटर करोगे एक दो रुपये का डिफरेंस होगा तो उस वो आपको इग्नोर कर देना है, लेकिन अगर ज़्यादा अमाउंट का डिफरेंस है तो आपको बिल ओपन करके वापस से उसको ऐड करना है, उसको चेक करना है कि कहाँ अपन ने इस बिल में गलती कर दी है। इस तरीके से आप चेक कर सकते हो आपका परचेज इनवॉइस कि आपने इस परचेज इनवॉइस में कहाँ गलती कर दी जिससे आपका अमाउंट मैच नहीं खा रहा है। ये रिपोर्ट जो आपको बनानी है, कैसे बनानी है आपके लिए, ये भी मैं आपके लिए बता देता हूँ। फर्स्ट जो आपको कॉन्फ़िगरेशन करनी है वो मैंने आपके लिए बता दी है कि आपको जो फर्स्ट ऑप्शन अनेबल करना है, configuration, voucher series configuration, purchase main voucher configuration पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है आपको यहाँ पे एक ऑप्शन अनेबल करना है, नंबर ऑफ ऑप्शनल फील्ड, यहाँ पे आपको वन एंटर करना है। इसके बाद कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करना है, यहाँ पे बिल का अमाउंट, बिल अमाउंट लिखना है आपको और यहाँ पे न्यूमेरिकल सर्च लिखना है। इसके बाद इसको कर देना है ओके। यानी फर्स्ट काम तो ये आपको ये करना है, इसके बाद कर देना है इसको सेव। जैसे आप Purchase का बिल चढ़ाओगे तो आपके पास यहाँ पे बिल अमाउंट का एक ऑप्शन आ जाएगा। जैसे मैं किसी भी पार्टी का, यानी मैं इसी पार्टी का एक बिल बना के बता देता हूँ आपके लिए। जैसे आप एंटर करोगे, यानी आप नरेशन पे से जैसे ही एंटर करोगे, यहाँ पे नरेशन से जैसे ही एंटर करोगे तो आपके सामने ऑप्शनल फील्ड का बिल अमाउंट का एक ऑप्शन आ गया। आपका बिल का जो भी टोटल अमाउंट है आपको यहाँ पर एंटर करना है। एंटर कर देने के बाद जिसे आप Purchase का बिल चढ़ाते हो उसी तरीके से आपको Purchase का बिल ऐड करना है। मंथ एंड के टाइम पे जब आप के सारे बिल चढ़ जाएं, आपके सिस्टम में सारे बिल जितने भी एक महीने के जितने भी इनवॉइस है Purchase के, वो सारे ऐड होने के बाद एक साथ आप रिपोर्ट चेक कर सकते हो। यानी आपका जो थ्री बी का जो रिटर्न फाइल होता है उससे पहले पहले आपको ये रिपोर्ट चेक कर लेनी है ताकि आपका जो आईटीसी क्लेम करना है वो सही तरीके से कर पाए और उसमें कोई किसी तरह का डिफरेंस ना हो।
ये तो मैंने आपके लिए फर्स्ट ऑप्शन तो बता दिया कि आप परचेज बिल में अमाउंट कैसे एंटर करना है। दूसरा जो आपको काम करना है, क्या काम करना है कि आपको रिपोर्ट की कॉन्फ़िगरेशन किस तरीके से करनी है वो भी आपको अच्छी तरह से समझना है। अगर इस रिपोर्ट में आपको कोई किसी तरह की क्यूरी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपके लिए उसका ज़रूर जवाब दूंगा। आपको करना क्या है, जैसे आप एंटर करोगे डिस्प्ले पे, डिस्प्ले पे आप एंटर करने के बाद अकाउंट्स बुक पे आपको एंटर करना है, अकाउंट रजिस्टर्ड स्टैंडर्ड पे एंटर करना है। इसके बाद आपको परचेज रजिस्टर्ड पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपके सामने केवल एक ही फॉर्मेट आ रहा होगा, स्टैंडर्ड। लेकिन जो दूसरा वाला जो बिल फॉर्मेट है, मैंने पर्सनली इसकी कॉन्फ़िगरेशन करके बनाया है ताकि परचेज के जो इनवॉइस है वो सही तरीके से चढ़ सके, या फिर आपने कोई भी परचेज का इनवॉइस चढ़ा रखा है तो उसमें आप एक क्लिक में आपको पता चल जाए कि मेरा ये बिल है जो गलत चढ़ा हुआ है या इसका अमाउंट मैच नहीं खा रहा है, तो आपको पता चल जाएगा। इस फॉर्मेट फॉर्मेट पे मैं एंटर कर लेता हूँ। एंटर करने के बाद मैं आपके लिए बता देता हूँ कि इस तरह से आप रिपोर्ट निकालनी है। जैसे आपके लिए मैं बता दूं कि आपको ये फॉर्मेट कैसे तैयार करना है। आप जैसे निकालोगे तो आपके सामने इस तरह की रिपोर्ट आएगी। बेसिक जो जनरल तरीके से आप रिपोर्ट निकालते हो परचेज रजिस्टर्ड में, आपको इस तरह की रिपोर्ट नज़र आएगी। अब आपको यहाँ पे कस्टमाइज कॉलम बनाना है, वो कैसे बनाओगे? यहाँ पे आपको कस्टमाइज कॉलम पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा। जैसे मैंने उसकी जो कॉन्फ़िगरेशन कर रखी है उसके बेस पे मैं आपके लिए बताता हूँ, उससे आपको अच्छे से समझ में आएगा। जो मैंने सेकंड जो फॉर्मेट बना रखा है, जैसे आप कस्टमाइज कॉलम पे क्लिक करोगे तो आपको फर्स्ट यहाँ पे न्यू का ऑप्शन आएगा, तो न्यू पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे लिखना है आपको बिल अमाउंट। बिल अमाउंट जैसे आप एंटर करोगे तो आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो मैंने नया बनाया है, यानी आप ये जो टाइप ऑफ फील्ड लिखा हुआ है, जो मेरे द्वारा जो फील्ड बनाया गया है इस पे यूजर डिफाइन लिखा हुआ है, यूजर डिफाइन। और जो फिक्स जो कंपनी का जो फॉर्मेट आता है इस पे फिक्स्ड कॉलम लिखा हुआ आता है। ये आपको ऐसे चेक करना है, ये कंपनी के फॉर्मेट है, जैसे डेट का, वाउचर का, अकाउंट्स का, टैब, टोटल अमाउंट, ये सारे कंपनी के फॉर्मेट है। जो मेरे द्वारा बनाया गया जो फॉर्मेट है बिल अमाउंट, यानी बिल अमाउंट जैसे आप यहाँ पे आपको पहले सर्च करना है कि आपको जो बिल अमाउंट है, फर्स्ट आपको बिल अमाउंट एंटर करना है। एंटर कर देने के बाद यहाँ पे आपको इसकी हेडिंग है जो एंटर करनी है, परचेज अमाउंट। परचेज अमाउंट की जगह आप यहाँ पे बिल अमाउंट कर सकते हो ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। बिल, बिल अमाउंट। इसके बाद आपको यहाँ पे ध्यान रखना है पोजीशन में क्या लिखना है। जैसे आप किसके नीचे चाहते हो, यानी एफ फाइव। मेरे सामने यहाँ पे कॉलम आ रहे हैं कि F five, F one, F two, F three, यानी अगर आप यहाँ पे एफ फाइव प्रेस करते हो आफ्टर एड आफ्टर एफ फाइव, यानी आप यहाँ पे एफ फाइव के नीचे इसका जो टोटल अमाउंट आएगा, यानी ये जो आप ऑप्शन नया ऑप्शन अनेबल करोगे तो आपका जो एफ फाइव के नीचे आएगा, यानी एड आफ्टर एफ फाइव। मैंने यहाँ पे एफ फाइव पे एंटर कर दिया। इसके बाद आपको किस में चाहिए अमाउंट, अमाउंट बिल का जो अमाउंट है आपका न्यूमेरिकल में आएगा, टेक्स्ट में नहीं आएगा। अगर आपको कोई जैसे कैश क्रेडिट का कोई ऑप्शन अनेबल करना है तो आप उसमें अगर वर्ड में आ रहा है तो आप टेक्स्ट में एंटर कर सकते हो, लेकिन आपके यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल आपको करना है क्योंकि अमाउंट है जो न्यूमेरिकल में आते हैं तो आपको यहाँ पे न्यूमेरिकल सर सेलेक्ट करना है। इसके बाद इसके नंबर ऑफ कैरेक्टर लिखने हैं आपको, ये ऑटोमेटिक इसमें सिक्सटीन आते हैं, तो आपको अगर अमाउंट ज़्यादा है यानी ज़्यादा कैरेक्टर में है तो आप यहाँ पे ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पे, अ, सिक्सटीन ही आपको एंटर करना है, कुछ भी इसके चेंज नहीं करना है। इसके बाद जो अगला जो ऑप्शन आता है आपको सिंपल तरीके से एंटर एंटर करना है। यहाँ पे आपको डाटा फील्ड पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपके सामने एक ऑप्शन आएगा, जैसे आप क्लिक करोगे कैटेगरीज पे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने यानी आपके सामने चार ऑप्शन आएंगे, account master, item master, inventory voucher header, inventory voucher body. तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है इन्वेंट्री वाउचर हेडर पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पे एक फील्ड का ऑप्शन आ रहा है। फील्ड पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अल्फ़ाबेटिकल पे सर्च करना है। यहाँ पे जैसे वाउचर करोगे आप, वाउचर करने के बाद यहाँ पे आपको चेक करना है कि ऑप्शनल फील्ड कहाँ पे आ रहा है। ये optional field one, optional field one में आपने एंटर किया था, जो बिल का अमाउंट है जो आपने वहाँ पे एंटर किया था परचेज में, तो आप यहाँ से ऑप्शनल फील्ड आपको एंटर करना है। एंटर कर देने के बाद आपको यहाँ पे सेव फील्ड पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे इसको कर देना है आपको सेव। ये आपने फर्स्ट कॉन्फ़िगरेशन कर ली है। इसके बाद दूसरी जो कॉन्फ़िगरेशन है, यहाँ पे आपको सेकंड मैंने जो दूसरा कॉलम बनाया था, यहाँ पे ऐड कॉलम पे आपको सेलेक्ट करना है। जैसे मैंने ऐड कॉलम पे सेलेक्ट किया है, ऐड कॉलम पे जैसे आपने सेलेक्ट किया है तो आपको यहाँ पे इसकी हेडिंग लिखनी है बिल डिफरेंस, यानी बिल का डिफरेंस कितना है, बिल का डिफरेंस कितना है। इसके बाद आपको वापस से एंटर करना है। ये जो बिल डिफरेंस है किसके नीचे आपको लिखना है, मैंने कर दिया है इसमें add after six, F six, F six के नीचे, यानी इसका जो कॉलम है एफ सिक्स के नीचे आएगा। इसके बाद मैंने एंटर किया। यहाँ पे भी इसका अमाउंट से रिलेटेड ही मुझे जानकारी चाहिए तो मैं इसके न्यूमेरिकल एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर सिक्सटीन, सिक्सटीन मैंने ऑटोमेटिक एंटर है। इसके बाद टू, मैक्सिमम टू। इसके बाद यहाँ पे आपको डेटा सेलेक्ट नहीं करना है, यहाँ पे फॉर्मूला बेस्ड आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको इसका फॉर्मूले की कैलकुलेशन अच्छे से समझनी है, इसकी कैलकुलेशन किस तरीके से की जाती है आप इसको अच्छे से समझना है। इसका जो फॉर्मूला लगेगा कैसे लगेगा, मैं इसको कर देता हूँ जीरो, यानी आपको किस में से कित कौन सी फिगर बाकी निकालनी है तब आपका डिफरेंस आ जाए, यानी डिफरेंस अमाउंट इसमें आ जाएगा। ये फॉर्मूला फर्स्ट जो ऑप्शन है डाटा फील्ड होता है और सेकंड ऑप्शन है इसमें फॉर्मूले का। फॉर्मूला आपको कैसे लगाना है, पहले आपको कोष्टक लगाना है, इसके बाद आपको फर्स्ट फिगर जो लिखनी है एफ फाइव, यानी एफ फाइव में से आपको माइनस करना है यू वन, यानी इसमें से अगर ये माइनस होगा तो इसका बिल का टोटल डिफरेंस आ जाएगा। तो मैं आपके लिए फॉर्मूला लगा के बता देता हूँ। एफ फाइव मैंने यहाँ पे एंटर किया, इसके बाद माइनस का चिन्ह लगाया मैंने और इसके बाद मैंने यू वन, इसके बाद मैंने कोष्टक बंद कर दिया, यानी ये फॉर्मेट लग गया है। और इसकी जो हेडिंग है बिल डिफरेंस, इसके बाद मैंने इसको कर दिया सेव। सेव कर देने के बाद सेव फॉर्मेट पे मैंने क्लिक कर दिया। अब देख पा रहे हो कि मेरा जो ये फॉर्मूला है, यानी मैंने जो ये फॉर्मेट बनाया है ये बिल्कुल सही तरीके से वर्क कर रहा है। यानी मैंने जो ये फॉर्मूला आपके लिए बताया है ये अच्छे से वर्क कर रहा है। इसका जो अमाउंट है इसमें मेरे पास जीरो आ रहा है, इसमें मेरे पास आप देख पा रहे हो कि चार हज़ार छः सौ छियालीस रुपये का माइनस आ रहा है। अब इसमें जैसे आप एंटर करोगे, एंटर कर देने के बाद आपको पता चलेगा जैसे आप पार्टी पे एंटर करोगे तो यहाँ पे आपका जो बिल का अमाउंट था पाँच हज़ार रुपये था, लेकिन इसमें जो बिल का अमाउंट है अभी इसमें एक ही आइटम एंटर कर रखा है, इसलिए इसका तीन सौ चौवन रुपये का अमाउंट है। और ये बिल जैसे ही कंप्लीट तरीके से पूरा चढ़ जाएगा, इसका नीचे का जो अमाउंट है, टोटल अमाउंट है पाँच हज़ार रुपये आएगा, तभी इसका बिल सही होगा। यानी अगर मैं इस पर इसका जो अमाउंट है, यानी मैंने पाँच हज़ार एंटर कर दिया है अमाउंट मैच कराने के लिए, तो आप देख पा रहे हो कि मेरे पास यहाँ पे जो डिफरेंस अमाउंट है यहाँ पे ज़ीरो हो गया है, यानी बिल का जो टोटल अमाउंट है या बिल अमाउंट है, जो Purchase का बिल अमाउंट है बिल्कुल मैच खा रहे हैं, तो मेरे पास इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। जो अशोक कंप्यूटर का जो बिल है Purchase का, इसमें भी आपके लिए मैं चेक करके बता देता हूँ कि मेरे पास जो बिल का अमाउंट है पाँच हज़ार रुपये, लेकिन मैंने जो ऑप्शनल फील्ड में मैंने अमाउंट एंटर कर रखा है, आप देख पा रहे हो कि मैंने पैंतालीस सौ रुपये एंटर कर रखा है, यानी बिल का अमाउंट पाँच हज़ार रुपये, लेकिन जो आपका बिल का इनवॉइस का जो टोटल अमाउंट है वो पैंतालीस सौ रुपये है। तो ये आपको सही करना है, चेक करना है। और आप देख भी पा रहे हो कि मेरे पास यहाँ पे डिफरेंस आ रहा है, यानी पाँच सौ रुपये प्लस आ रहा है, यानी बिल का अमाउंट तो आपका पाँच हज़ार रुपये है और जो आपने ऐड किया था ऑप्शनल फील्ड में वहाँ पे पैंतालीस सौ रुपये आपने ऐड किए हैं, ऐड किए थे, तो आपके पाँच सौ रुपये का डिफरेंस आ रहा है। इस तरीके से आपके Purchase के इनवॉइस सही तरीके से चढ़ा सकते हैं और आपका जीएसटी का जो मिसमैच है उससे बच सकते हो। इसके अलावा आपको इस कॉन्फ़िगरेशन को करने में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। इस तरीके से आप चेक कर सकते हो और अपने बिलों को सही तरीके से चढ़ा सकते हो। इस तरीके से आप अपने Purchase के जो बिल है वो सही तरीके से चेक कर सकते हो कि आपने कौन सा बिल गलत चढ़ाया है, कौन सा बिल सही चढ़ाया है। इस रिपोर्ट को देख के आप अपने बिल सभी बिलों को चेक कर सकते हो। और ये ज़रूर आपको ध्यान रखना है कि आपका जो मैंने कॉन्फ़िगरेशन बताया है ये कस्टमाइज कॉलम में होगा और ये किस तरीके से होगा ये भी मैंने एक एक करके आपके लिए बता दिया है। आप इस तरीके से अपने बिल सही चढ़ा सकते हो और कोई भी डिफरेंस हो तो पता कर सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।